नमस्का दोस्तों एक बार फे श्वागत है आपका स्विव प्रॉपर्टी जवलपूर में मैं जितन कुमार आप सभी वीवर्स का तहदिल से स्वागत करते हैं सुख्रिया करते हैं जोने मेरे चैनल को इतना सपूर्ट किया और सब्सक्राइब किया तो मैं आपके लिए समय स बुलहागर हाइवे से 4 से 4.5 किलो मीटर के दायरे पर मैं खड़ा हूं और पूरा यही डामल तच यह आगए निकल गया है इस ही रोड पे मैं आपको जमीन दे रहा हूं पूरी पांच एकर जमीन किस पकार की प्रेटेल समझ लीजी में पूरे पांच एकर जमीन में तार फैंशिंग है चारों तरफ से सामने फ्रेंट लगबग 140-500 सम्थिंग का फ्रेंट मिलेगा आपको चलिए अब मैं आपको जमीन दिखाता हूं तो यह मैं अंदर तो नहीं जा पा रहा हूं क्योंकि धान लगा हुआ है यह दीजिए यह मैं आ गया जमीन के पॉइंट पर यह देख सकते आप यह पूरी जमीन जे आप खंबे देख रहे ना जूम कर लेता हूं यह जो खंबे देख रहे यह पूरे खंबे लगे हुए हैं ये पूरे खंबे लगे हुए है, चारो तरब ये पीछे का हिस्सा है, पूरे खंबे लगे हुए है, ये पूरा खंबा लगा हुआ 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 है, और ये सामने भी पूरे खंबे ल यह देखें पूरा पांच इकड़ में थान लगा हुआ है एक नमबर की खेती वाली जमीन है यह देख सकते हैं विजली की विवस्था है वाटर लेविल के गर हम बात करें तो ज्यादा ज्यादा 55-60 फिट पे वाटर लेविल है और 130-500 फिट पे आपको गर्मी में भी लगब 3 इंच पानी चला लेंगे वह डीपी लगी हुई है आप देख सकते हैं मैं जूम करके डीपी दिखा दूं यह देखें यह दीपी लगी हुई है तो आप इस से बिजली भी यूज़ कर सकते हैं अच्छा है तो और फिलहाल यह रहा फ्रेंट आपका डामल रोट पे जो में आपको ज्यादा ज्यादा मैक्सिनुम 4 किलोमीटर कुल मिलाके 10 किलोमीटर अन पनागर तो यह एक जमीन है बहुत अच्छी जमीन है सठीक सौधा है अगर इस सौधे के बारे में कोई भी वीबर्स हमारा किसी पकार की जानकारी लेना चाहता है तो मेरे पसनल लंबर पूरी तरह से तार फैंशिंग 5 लाइने तारों की डली हुई है और पूरी चारों तरफ से तार फैंशिंग है आपको ना कोई नक्सा कटाना है ना कोई तार फैंशिंग करनी है बस आपको सीधे जमीन पे आके अपना हक लेना है सिपक जलेना है तो दोस्तों मैं अपने व